तो चलो मेरे प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा था कि ये एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट है और वो जो है पैरेलल बीम ऑफ लाइट जिसकी वेवलेंथ लैम्डा है, इंसिडेंट नॉर्मली यानी नैरो slit, ठीक है ना, ये यहाँ पर अपने पास नैरो slit है एस वन, ठीक है, एस एस ही मान लो या एस वन में diffraction pattern obtain a perpendicular distance at a minimum second minima. देखो diffraction pattern तो हो ही रहा है, यहाँ से जब लाइट ले जाएगी तो यहाँ पर सेंट्रल मैक्सिमा बनेगा और आई होप कि आपको पता होगा ऐसे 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 डिक्रीज होती चली जाती है तो सेंट्रल मैक्सिमा यहाँ पे बनता है, ठीक है। तो ये कहता है at the second minima for the difference phase difference between the rays coming from the two edge of the slit. तो ये एक सेकेंड मतलब यहाँ पे ये फर्स्ट मिनिमा तो यहाँ पे सेकंड बना होगा, तो यहाँ पे टू एज दोनों एज से आने वाली जो बीम है जो रे है यहाँ से वेवलेट्स है, ठीक है ना, वेवलेट्स बोलेंगे, वेव फ्रंट्स, सेकेंडरी वेवलेट्स। तो ये यहाँ से इन दोनों में जो डेल्टा फाई है phase डिफरेंस वो पूछ रहा है, ठीक है ना, एज किनारे से यहाँ कोने से कपचे से। तो यहाँ से अब देखो कैसे निकालोगे, तो मिनिमा का कंडीशन क्या होता है, जनरल मिनिमा का कंडीशन, मिनिमा का कंडीशन क्या होता है, path difference delta x is equal to जी, ये जो slit विड्थ ए पड़े होगे आप, this is the A, A sine theta, ठीक है ना, A sine theta is equal to E one multiple of lambda by two, ठीक है ना, या इसको एन लैम्डा भी लिख सकते हो। और मैक्सिमा का जो कंडीशन होता है, मैक्सिमा का delta x path difference is equal to A sine theta is equal to odd multiple of lambda by two. अगर मेरा पूरा वीडियो देख लोगे तो तुम्हें कोई दिक्कत ही नहीं आएगी यार, ठीक ना। यहाँ यहाँ एन वन टू थ्री से स्टार्ट होता है, ठीक ना। तो अब मैं मिनिमा की बात करूं तो जैसे ही n is equal to इसकी बात करूं तो जैसे ही मैं n is equal to one रखूंगा तो फर्स्ट मिनिमा मिलेगा, तो उसके लिए जो पाथ डिफरेंस डेल्टा x आएगा वो आ जाएगा a sine theta, n की वैल्यू वन रखोगे तो लैम्डा आएगा। जैसे ही n की वैल्यू यहाँ टू रखोगे, एक मिनट प्यारे बच्चों, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट ऑटोमेटिकली ये क्लोज हो गया, तो <clears throat> हाँ सॉरी फॉर दैट, देखो आप इस सॉफ्टवेयर है, तो यहाँ से तुम देखोगे, यहाँ से जैसे ही एन की वैल्यू टू रखोगे, फर्स्ट रखोगे तो path difference delta x is equal to यहाँ से आ जाएगा ए साइन थीटा और यहाँ से लैम्डा आ जाएगा। जैसे ही एन की वैल्यू टू रखोगे, ठीक है, तो सेकंड मिनिमा मिलेगा, तो डेल्टा एक्स वन मान लो, delta x two path difference is equal to A sine theta और यहाँ से टू लैम्डा आ जाएगा। बात समझ में? तो पाथ डिफरेंस जैसे ही एन की वैल्यू यहाँ थ्री रखोगे, ठीक है, तो थर्ड मिनिमा आ जाएगा, तो डेल्टा एक्स थ्री जो कि हमें ज़रूरत नहीं है, A sine theta is equal to three lambda, ठीक है। अभी मुझे इसकी ज़रूरत है, ठीक है ना, ये कंडीशन, तो पाथ डिफरेंस दिया हुआ, तो पाथ डिफरेंस और phase डिफरेंस में आई होप कि आप फार्मूला पढ़े होंगे, delta Two pi lambda equal to delta x के इक्वल होता है फेज डिफरेंस। तो टू पाई यहाँ से लैम्डा और जो फेज का डिफरेंस है डेल्टा एक्स वो आ, अभी तो निकाले हो पाथ डिफरेंस ना ऊपर टू लैम्डा, तो यहाँ से लैम्डा ने लैम्डा को खत्म कर दिया तो फोर पाई जो है वो फेज का डिफरेंस आ जाएगा। तो फोर पाई अगर फेज का डिफरेंस आ जाएगा तो इस लॉजिक से अपना सी ऑप्शन सही हो जाता है। चलो thank you, bye bye, take care.